बच्चो आज हम दो अंको की संख्या के तोड के साथ जुड़े दिल्चस्प तत्य सीखेंगे आंटी मुझे दही का बड़ा पैकेट दीजिए हाँ देती हूँ ये लो कितने रुपे देने है पच्चपन यानि 55 देने है पच्चपन रुपे के लिए मुझे कितने नोट और सिक्के देने होंगे तुम्हें पाँच दस के नोट और एक रुपे के पाँच सिक्के देने होंगे पर मेरे पास तो दस के तीन नोट ही है और पाँच के चार नोट और बाकी के से के है चिंता मत करो लीली ये दस-दस की एक, दो और तीन नोट है जिसे जोड कर हुए तीस रुपे अब ये 5 और 5 जोड के हुए 10 इस 30 के साथ 10 को जोडने से हुए 40 मतलब मुझे हर बार 10 की नोट ढूंडने जाना नहीं है 2 पांच रुपे की नोट जोड कर भी 10 रुपे बन सकते है तो अब ये 2 पांच की नोट जोड कर हुए 10 रुपे तो 40 में 10 जोडने से हो गए पूरे 50 रुपे हाँ 50 तो हो गए पर 5 अभी बाकी है पर अब मेरे पास 5 रुपे की नोट नहीं है पर सिक्के तो है ना सिक्के पर ये तो 1 रुपे के सिक्के है हाँ बेखो लीली तुम्हारे पास 1 एक रुपे के 5 सिक्के है तो ये एक एक रुपे को जोड़ने से पांच रुपे बनते है ये एक का एक सिक्का, दूसरा सिक्का, तीसरा सिक्का, चोथा सिक्का और पांच वा सिक्का यानि एक एक रुपे के पांच सिक्के मतलब पांच रुपे बिल्कुल सही लिली ये लो आंटी ये पांच रुपे धन्यवाद लिली बच्चो आज हमने दुकान में खरीदी करने के बाद नोट और सिक्के की मदद से दुकानदार को कैसे रुपे चुकाने है वो सीखा अगली वीडियो में हम अंको को समो में जूनना सीखेंगे अगली वीडियो में जूनना सीखेंगे